Subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Choudhary, and in this video I will discuss about the medicinal chemistry of the urinary tract anti-infective agents, means drugs used in the treatment of UTI. तो आज के वीडियो पे हम यूटीआई में ट्रीटमेंट होने वाले ड्रग्स के बारे में बात करने वाले हैं। बात करें इस टॉपिक की तो ये टॉपिक आपके B pharmacy 6 semester medicinal chemistry 3 का पार्ट है, यूनिट नंबर 3 का पार्ट है। और इस टॉपिक में बेसिकली हम कवर करेंगे basic introduction about the UTI, drugs for the UTI and the basics pharmacology and history of the quinolones. So ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस टॉपिक से लॉन्ग क्वेश्चंस फ्रिक्वेंटली आते हैं और ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस भी बनते हैं। And if you want to watch my previous videos regarding the pharmacology और medicinal chemistry for the B Pharm 6 semester, you can check description box below और by using this link. And इसके अलावा आपको नोट्स चाहिए तो मैं अपने नोट्स मेरी वेबसाइट www.pharmacyconcepts.in पे अपलोड करता हूँ, वहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं और नोट्स कलेक्ट कर सकते हैं। So let start the topic. So urinary tract anti infective agents means ऐसे ड्रग जिनका यूज़ हम urinary tract infection में करते हैं उन्हें हम एंटी यूटीआई ड्रग्स भी बोल सकते हैं। बात करें syllabus wise, medicinal chemistry point of view से आपको जो सिलेबस है उसमें हमको पढ़ना है बेसिकली आपके quinolones और आपका मिसलेनियस यूटीआई ड्रग्स, ठीक है। तो बात करें quinolones में, उसको आप, उसमें आपको पढ़ना है आपके जो सार हैं quinolones के, उसके अलावा nalidixic acid, norfloxacin, eno enoxacin, ciprofloxacin, ofloxacin, lomefloxacin, sparfloxacin, gatifloxacin and moxifloxacin का बेसिक जो केमिस्ट्री है वो पढ़ना है। उसके अलावा हमको जो पढ़ना है वो है आपका फ्लुराजोलिडीन, Nitrofurantoin एंड आपका Methenamine का जो बेसिक केमिस्ट्री है वो हमको पढ़ना है। तो पहले हम समझते हैं कि आपका यूटीआई है क्या। बात करें यूटीआई के मतलब urinary tract infection की बात करें तो डिटेल पैथोफिजियोलॉजी हो गया या फार्माकोलॉजी हो गया, ऑलरेडी आपने फार्माकोलॉजी या पैथोफिजियोलॉजी में कवर कर चुके हैं, उसके भी लेक्चर्स ऑलरेडी बने हैं, उसका भी लिंक मैं इस वीडियो पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं, या फिर पीडीएफ में भी मैं अपलोड कर दूंगा या उसका लिंक जो है मैं प्रोवाइड कर दूंगा इसी पीडीएफ में, ताकि जब आप नोट्स आपको कलेक्ट करेंगे आपके वेबसाइट से तो वहाँ से आपको मिल जाएगा। चलिए अब आते हैं हम लोग यूटीआई के बारे में समझते हैं। What is the UTI? UTI mean simple कि आपके यूनिट ट्रैक्ट, यूनिट ट्रैक्ट एरिया पे इन्फेक्शन होना ही आपका यूटीआई है। ए urinary tract infection और UTI is an infection in any part of your urinary system which includes your kidney, bladder, ureters and urethra. तो आपके यूरिनरी सिस्टम के किसी भी पार्ट में अगर इन्फेक्शन होता है, चाहे बात करें वो किडनीज की हो, ब्लैडर की हो, यूरेथ्रा की हो या यूरेटर्स की हो, उसको हम एक तरीके से यूटीआई बोल सकते हैं। तो बेस्ड ऑन the location हम इसको अलग अलग टाइप्स के भी बोल सकते हैं। जैसे कि बात करें आपके सिस्टिस और लोअर यूटीआई।
जो कि बेसिकली होता है आपके ब्लेडर पे। जो आपके मोस्ट कॉमन आपके यूटीआई है वो आपका एक्यूट यूटीआई या फिर बात करें सिस्टिस या फिर लोअर यूटीआई की है, जो कि फ्रिक्वेंटली कॉमनली होता है। And symptoms from the lower urinary tract infection include the pain with urination, frequent urination and feeling the need of urine. Despite having an empty bladder, you might be also have to lower belly pain, cloudy and bloody urine. तो बेसिकली जो लोअर यूटीआई का जो बेसिकली आपके जो ब्लेडर्स में होते हैं उसमें जो है आपको बार बार यूरिनेशन लगेगा, आपका यूरिनेशन के दौरान जो आपका पेन होगा, जलन होगा आपके यूरिनरी सिस्टम में, उसके अलावा आपको जो बेली पार्ट है, कमर है, उसमें भी आपको पेन होगा, ठीक है, बुखार भी इसमें आ सकता है, ठीक है, और आ, आप चाहते हैं कि आपका जो ब्लेडर है कम्प्लीटली खाली हो सके, ठीक है। तो ये बेसिक सिम्टम्स हैं आपके लोअर यूटीआई का, जिसको हम ब्लेडर पे होता है और सिस्टिस भी बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका पॉलीनेफ्राइटिस और अपर यूटीआई। ये एक सेकेंड मेजर पार्ट है आपके यूटीआई का, जो आपके मेनली किडनीज एरिया पे होते हैं। आपके जो दो किडनीज होते हैं उन पे ही होते हैं, इसको हम बोलते हैं पॉलीनेफ्राइटिस और upper UTI. This can be cause the fever, chills, nausea, vomiting, pain in your upper back और साइड, ठीक है। तो ये आपके किडनीज एरिया पे जो किडनी स्टोन का पेन होता है, सिमिलरली ये पेन करता है आपके उस एरिया पे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यूरेथ्राइटिस और यूरेथ्रा में ये बेसिकली होता है। आपका जो लोकेशन क्या होगा, यूरेथ्रा होगा, इसलिए हम बोलते हैं urethritis means inflammation on the urethra, ठीक है। This can cause the discharge and burning when you pee. जब भी आप यूरिन करेंगे तब आपका जो डिस्चार्ज है वो एक तरीके से जलन महसूस होगा, पेन होगा, ठीक। तो ये बेसिकली बेसिकली इसके टाइप्स हैं आपकी यूटीआई के। और जो मेन कॉस्केटिव एजेंट्स हैं वो है आपका most common cause of the infection is the Escherichia coli. तो अदर बैक्टीरिया एंड फंगी में समटाइम्स आल्सो द कॉजेस, बट जो मेजर आपका कॉस्केटिव एजेंट्स हैं वो है आपका एस्चेरिचिया कोलाई, ई कोलाई, ठीक है। और ये बेसिकली मेन पे कम होता है, फीमेल पे ज़्यादा होते हैं, ठीक। चलिए बात कर रहे हैं अब ड्रग्स की, कौन कौन से ड्रग्स हम यूज़ करते हैं आपकी यूटीआई के केस में। आपको जो सिलेबस में है वो पढ़ना ही है, लेकिन जो फार्माकोलॉजी वाइज बात करें, क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, तो कुछ और ड्रग भी हम इसमें ऐड कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो फर्स्ट ड्रग है आपका, वो है आपका यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स, ठीक है। Some oral administered antimicrobial agents और AMS attain antibacterial concentration only in urine with the little और no systemic antibacterial effects like the nitrofurantoin, Methenamine, ठीक है, जिन्हें हम यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स बोलते हैं। मतलब ये ऐसे ड्रग हैं जिनको हम ओरली इंटेक करते हैं, ये हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होता है, पहुंचता है ब्लड में, उसके बाद ये पहुंचता है किडनीज पे, आपके यूरिनरी सिस्टम में। इनका जो कंसंट्रेशन है, एंटीबैक्टीरियल कंसंट्रेशन है, वो आपके यूरिनरी सिस्टम में ही होता है।
हमारे दूसरे बॉडी के एरिया पे ये इनका, इनका, इनका जो एक्यूमुलेशन है वो नहीं होता, ना साइड होता है, ना वो अपना सिस्टमिक इफेक्ट शो करते हैं। ये एक लोकली इफेक्ट शो करते हैं हमारे यूरिनरी सिस्टम में, ठीक है। केवल हमारे यूरिनरी सिस्टम में ही ये काम करते हैं, लोकल वे पे, लोकली, ठीक है, उसी एरिया पे। इसलिए इसको हम यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स भी बोलते हैं, क्योंकि यूरिनरी सिस्टम के जो बैक्टीरियाज हैं उनको ही किल कर सकते हैं, बाकी सिस्टमिक इफेक्ट नहीं होता। उनमें दो ड्रग हैं इंपॉर्टेंट हैं, एक आपका Nitrofurantoin, एक आपका Methenamine. जो Nitrofurantoin है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है आपका एंटी यूटीआई ड्रग में लेकर। बात करें फार्माकोलॉजी की, तो फार्माकोलॉजी की बात करें तो इसमें एंटी यूटीआई ड्रग में अगर आता है क्वेश्चंस तो आपके Nitrofurantoin ही आते हैं। तो फार्माकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से आप उसको डिटेल में पढ़िए, लिंक मैं ऑलरेडी ऐड कर दूंगा इस पीडीएफ में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो आपका ड्रग है वो है आपका urinary analgesics, means pain killer drug, जो स्पेसिफिकली आपके किडनीज एरिया के जो पेन होते हैं उस एरिया पे उसको ठीक करते हैं। उनमें जो ड्रग हम यूज़ करते हैं वो है आपका फेनाजोपायरिडीन, ठीक है। Phenazopyridine is the anti या यूरिनरी एनाल्जेसिक्स। ये बेसिक क्वेश्चन जीपेट में भी आते हैं, कौन सा यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स है, किसको हम यूरिनरी एनाल्जेसिक्स बोलते हैं। एक है आपका एंटीबायोटिक्स या एंटीमाइक्रोबियल एजेंट्स, ठीक है, मतलब ऐसे माइक्रोबियल एजेंट, एंटीमाइक्रोबियल एजेंट्स जिसका यूज़ हम यूटीआई में करते हैं, तो बहुत सारे इसमें हो सकते हैं। quinolones के अलावा भी जैसे बात करें quinolones की, तो उसमें हम तो ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि जितने भी quinolones हैं उनका यूज़ कर सकते हैं। इसमें आते हैं norfloxacin mainly, cipro and ofloxacin, तीन ड्रग का मेनली क्लिनिकली यूज़ है अभी के डेट में। इसके अलावा हम लोग सिफोलोस्पोरिन्स भी यूज़ करते हैं, जिसमें आते हैं सिफेलेक्सिन और सिफोडॉक्सिम। इसके अलावा हम जो कोट्रिमोक्साजोल है, जो कि कॉम्बिनेशन है आपके सल्फोमेथॉक्साजोल या सल्फोनामाइड प्लस ट्राइमेथोप्रिम का, वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम जो पेनिसिलिन क्लास है उनमें जो आपका एमोक्सिसिलिन है वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो बात करें क्लिनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जो एक्यूट इन्फेक्शन है या लोअर यूटीआई है उसके केस में हम ती थ्री से पाँच पाँच डे का जो रेजिमेंट होता है वो होता है आपका नॉरफ्लॉक्सासिन फोर हंड्रेड एम जी बारह हावरली, मतलब इसको हम दिन में दो बार ले सकते हैं, ठीक है। Ciprofloxacin two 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 fifty to five hundred M G बारह हावरली, मतलब दिन में आपका ये बीड है, ये भी आपका बीड है, ठीक है, मतलब दिन में दो बार ले सकते हैं, ठीक है। Ofloxacin two hundred to four hundred M G, ये भी बारह हावरली, मतलब दिन में दो बार लेना है इसको। कोट्रिमोक्साजोल and nine sixty M G, ये भी आपका दिन में दो बार बारह हावरली है। Cephalexin two fifty to five hundred M G, ये सिक्स हावरली, मतलब हमको चार बार लेना है दिन में, ठीक है, फोर टाइम्स, ठीक है, इन ए डे, ठीक। ये बेसिक ट्रीटमेंट है। बाकी जो फिजिशियन है क्लिनिकल डायग्नोसिस के बाद जो उनका प्रिस्क्रिप्शन होगा वो डिपेंड कर सकता है अलग अलग। तो जब भी आप ड्रग यूज़ करते हैं किसी डिसीज़ के लिए तो आपका जो फिजिशियन है, आपका जो डॉक्टर है जो प्रिस्क्राइब करता है वो प्रिफर्ड है।
हम केवल लेक्चर्स के थ्रू समझाते हैं कि हम ये दे सकते हैं, क्लिनिकली पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा अलग हो सकता है, आप सेल्फ मेडिकेशन नहीं करेंगे, ठीक है, याद रखिए कभी भी। नेक्स्ट ड्रग है आपका सिफोडॉक्सिम, जिसको हम बारह आवरली ले सकते हैं, मतलब दिन में दो बार ले सकते हैं दो सौ एम जी। इसके अलावा है एमोक्सिसिलिन प्लस क्लेवुलैनिक एसिड, एमॉक्सक्लेव जिसको बोलते हैं, five hundred to one fifty M G का जो कॉम्बिनेशन रहता है इनका, ये हम लेते हैं आठ एट आवरली, मतलब दिन में तीन बार ले सकते हैं। Nitrofurantoin का यूज़ भी हम कर सकते हैं फिफ्टी एम जी आठ आवरली और टेन हंड्रेड एम जी बारह आवरली। इसको हम जो है पाँच से सेवन डेज तक लेते हैं, ठीक है। ये जो है आपका एक्यूट यूटीआई या फिर लोअर यूटीआई का केस है, ठीक है। फॉर द अपर यूटीआई और pyelonephritis the same drug will be given for two to three weeks. जो क्रोनिक यूटीआई है या पोलीनेफ्राइटिस के केस में हम जो ये सेम रेजिमेंट को जो फॉलो करते हैं, जो पाँच से सात दिन का होता है, तीन से पाँच दिन का, उसको हम टू टू थ्री वीक्स तक बढ़ाते हैं। डिपेंड करता है कितनी सीवियरिटी है, कितना कल्चर ग्रोथ हुआ है, आपका कितना फिजिशियन जो है आपको ट्रीटमेंट देता है। इसके अलावा nitrofurantoin is not suitable for the pyelonephritis, लेकिन इसके जो आपका Nitrofurantoin है वो बेसिकली सूटेबल नहीं है, क्योंकि आपके जो यूरिन है वो कहाँ होता है जमा, आपके होते हैं ब्लेडर पे, ठीक है। तो यूरिन ब्लेडर पे जमा होगा, किडनी पे तो होता नहीं है। और ये जो क्या है यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स हैं जो आपके यूरिन में ही कंसनट्रेटेड होंगे, तो इसलिए किडनी पे उतना हेल्पफुल नहीं करता है। बाकी जो और एंटीबायोटिक्स हैं वो हम फ्रिक्वेंटली यूज़ करते हैं। चलिए, तो ये हो गया बेसिक्स ऑफ द यूटीआई। फिर हम बात करते हैं आपके बेसिक्स ऑफ द quinolones के क्या बेसिक फीचर्स हैं, क्या उनके बेसिक फार्माकोलॉजी है, क्या उनके बेसिक हिस्ट्री है। So they are synthetic antimicrobial agents, ये एंटीबायोटिक्स नहीं हैं। Quinolones are the synthetic antimicrobial agents, ठीक, क्लियर है। Having the structure of quinolone structure that are active primarily against the gram negative bacteria, though the newer fluorinated compounds are also inhibit the gram positive bacteria. तो जो फर्स्ट जनरेशन quinolones थे जिसमें आते हैं नालिडिक्सिक एसिड, वो जो quinolones हैं वो एक तरीके से आपका ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के लिए वो एक्टिव था, उसमें इफेक्टिव था। लेकिन जो न्यू जनरेशन quinolones हैं जिसको हम बोलते हैं fluoroquinolones, जिसमें आते हैं सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ओफ्लॉक्सासिन, तो ये जो है नए ड्रग हैं वो आपके ग्राम नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों पे भी वर्क करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक रिंग है आपके quinolones का, ये बेसिक रिंग है आपके quinolones का। हम आगे पढ़ेंगे सार तो और पढ़ेंगे डिटेल में, ठीक है। तो बात करें फर्स्ट जनरेशन quinolones की, तो first generation quinolones is the first member is the nalidixic acid introduced in the nineteen build mid nineteen sixties, had useful limited to the unit unit uh, unit and GIT tract infection because of low potency, modest blood and tissue level, restricted the spectrum of high frequency the bacterial resistance. तो ये बेसिकली जो नालिडिक्सिक एसिड है, जो फर्स्ट प्रोटोटाइप ड्रग था आपके quinolones का, वो नाइनटीन सिक्सटीज़ पे डेवलप हुआ और इनका जो बेसिक यूज़ है वो कुछ लिमिटेड था, केवल यूटीआई या जीआईटी इन्फेक्शन में हम करते थे, क्योंकि इनके बहुत सारे लिमिटेशन थे जो ऑलरेडी हमने बात कर चुके हैं, ठीक है। और इससे जो रेजिस्टेंस हैं वो अधिक बढ़ते थे, चांसेस होते थे, इसलिए इसका जो यूज़ है क्लिनिकली आज की डेट पे नहीं है, ठीक है। And these have the limited antibacterial action और स्पेक्ट्रम। नालिडिक्सिक एसिड जो ड्रग की बात करें उसमें आते हैं nalidixic acid, miloxacin, oxolinic acid, flamoquine, पिमेमिडिक एसिड और रोक्सा रोसोक्सासिन। तो ये आपके फर्स्ट जनरेशन quinolones हैं, ठीक है। जो ये बेसिक स्ट्रक्चर है नालिडिक्सिक एसिड का आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपका जो स्ट्रक्चर है वो दूसरा है, quinolones डेरिवेटिव्स में ही बनाया गया है, जहाँ पे एक और एन है। हम आगे बात करेंगे जब हम बात करेंगे सार के बारे में, ठीक है। फिर आते हैं सेकंड जनरेशन quinolones, जिसको हम बोलते हैं फ्लोरिनेटेड और fluoroquinolones, मतलब इसमें जो है एडिशनली हम फ्लोरो ग्रुप ऐड करते हैं, ठीक है। So breakthrough, uh, break, a breakthrough was achieved in early 1980s by the fluorinated of the quinolones structure at 6 position and introduced a piperazine substitution at 7 position. तो इसके केस में जो क्विनोलोन डेरिवेटिव है उसमें हमने 6 पोजीशन पे फ्लोरीन ग्रुप फ्लोरीन ऐड किया और आपके 7 पोजीशन में जो पिपराजिन जो डेरिवेटिव है वो हमने ऐड किया। तो इसकी जो पोटेंसी है, एक्टिविटी है, स्पेक्ट्रम है वो अच्छी खासी बढ़ गई और सेफ था ये पुराने ड्रग से, and resulting in the derivatives called the fluoroquinolones with the high potency, expanded spectrum, slow developing resistance and better tissue penetration and the good tolerability. तो इसके बहुत सारे फायदे थे, ये बेसिक इनके फायदे हैं। इनका स्पेक्ट्रम अधिक था, मतलब ये ग्राम नेगेटिव बस पॉजिटिव में करते थे, रेजिस्टेंस चांसेस कम होते थे, इनकी पोटेंसी हाई होती थी, रेजिस्टेंस कम होते थे, जो टिश्यू पेनिट्रेशन है वो भी अच्छी होती थी, ठीक है। जो बात करें इनके ड्रग्स की, so these have extended spectrum and the drugs are the ciprofloxacin, norfloxacin, pefloxacin, ofloxacin, amifloxacin और बहुत सारे ड्रग हैं जो हम पढ़ने वाले हैं। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर है आपके सिप्रोफ्लोक्सासिन, जिसमें हम देख सकते हैं कि ये आपका ओरिजिनल quinolones डेरिवेटिव है। वहाँ पे यहाँ अलग था, यहाँ पे एन था, यहाँ पे एन नहीं है। तो ये ओरिजिनली क्विनोलोन डेरिवेटिव है, जिसमें बेसिकली आपका जो है 6 पे फ्लोरीन ग्रुप और आपके 7 पे पिपराजिन ग्रुप ऐड किया गया है और ये कॉमन रहेंगे सभी पे, कुछ ना कुछ डेरिवेटिव और हम इसमें ऐड करते हैं, बट ये मेजरली ये रहता ही है। हम जब पढ़ेंगे डिटेल में सार में तो आप देखिएगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं इसके मोड ऑफ एक्शन की। तो basically these are the DNA gyrase inhibitors. The quinolones block the bacterial DNA synthesis by inhibiting the bacterial DNA gyrase and the topoisomerase 4, and that are the type of type 2 topoisomerase. तो टाइप 2 टोपोआइसोमरेज के जो दो बेसिकली एंजाइम्स हैं जिसमें आपके आते हैं डीएनए, डीएनए गायरेज या फिर टोपोआइसोमरेज 4, तो ये इनको ब्लॉक करते हैं। उससे जो है आपके जो डीएनए है वो नेगेटिव सुपर कॉइलिंग नहीं होगा और डीएनए का जो टेम्पलेट है, सेल या डिवीजन है वो नहीं हो पाता है, क्योंकि जो डीएनए गायरेज है वो आपके डीएनए की जो थ्रेड्स हैं उसको ओपन करता है, एक डीएनए स्ट्रैंड को कट करेगा, उसको रिकॉइल नेगेटिव सुपर कॉइल करेगा, रिकॉइल करेगा, वापस उसको जोड़ जोड़ देगा। उससे जो है आपके जो डीएनए है वापस जो है बाइंड अप नहीं हो पाते, ठीक है। और डीएनए का टेम्पलेट बनता है और डीएनए सिंथेसिस होता है। अब ये क्या करता है, डीएनए गायरेज को इनहिबिट करेंगे तो नेगेटिव सुपर कॉइलिंग नहीं होगा, उसकी वजह से जो है ये आपके प्रॉपरली वर्क नहीं करता आपका डीएनए सिंथेसिस, ठीक है। डिटेल्ड हम बात कर चुके हैं आपके फार्माकोलॉजी वाले लेक्चर्स में, आप देखिएगा, ठीक है।
And the inhibition of topoisomerase 2 prevent the relaxation of positively supercoiled DNA required from the normal transcription and replication. Inhibition of the topoisomerase 4 interfere with the separation of replicated chromosome DNA into the daughter cells and the cell during the cell division. जैसे मैंने हिंदी में कहा वही लिखा गया है, ठीक है। <clears throat> बात करें इसके एंटीबैक्टीरियल स्पेक्ट्रम की, तो इसे हम पहले कह चुके हैं कि जो फर्स्ट जनरेशन है उसका जो यूज़ है वो ग्राम नेगेटिव पे ही स्पेसिफिक था। सेकेंड जनरेशन का यूज़ दोनों पे था, ग्राम नेगेटिव पॉजिटिव दोनों पे। So first generation quinolones are effective against the certain gram negative bacteria like the Escherichia coli, Klebsiella and ineffective against the gram positive organism, while the second generation quinolones are effective against the gram positive and gram negative both, including the Entero Enterobacteriaceae, Pseudomonas, Neisseria gonorrhea, Haemophilus, uh, Campylobacter and Staphylococci. Clear है? बात करें इसके जनरल यूज़ की, तो हम इसको यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से जीआईटी इन्फेक्शन, यूटीआई इन्फेक्शन में, गोनोरिया पे, बैक्टीरियल, बैक्टीरियल गैस्ट्रोएंटराइटिस पे, टाइफाइड फीवर पे, RTI means respiratory tract infection पे, सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन पे, बोन इन्फेक्शन पे, ट्यूबरक्लोसिस पे भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये उनके जनरल यूज़ है। बात करें साइड इफेक्ट्स की, तो स्पेसिफिक साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वो होता है आपका it damage the growing cartilage. जो इन्फेंट हैं बच्चों में इस ड्रग का यूज़ लिमिटेड है, कम करते हैं, क्योंकि बच्चों में हम यूज़ करते हैं खासकर इन्फेंट में, तो उनके जो कार्टिलेज हैं वो डैमेज हो सकते हैं एंड कॉज द आर्थोपैथी, इसलिए जो है वो आर्थोपैथी कॉज कर सकते हैं। ये इसके मेजर साइड इफेक्ट्स हैं। और भी साइड इफेक्ट्स हैं, फार्माकोलॉजी में डिस्कस किया हुआ है, आप देखिएगा। So these are the basics about the anti UTI, anti UTI drugs and the quinolones. In my upcoming class, next class, I will discuss the SAR of the quinolones, that is the most important for the medicinal chemistry. तो नेक्स्ट लेक्चर में हम जो quinolones के जो सार हैं, बेसिक सार्स हैं, उनको हम डिस्क्राइब करेंगे। So these are the basics of the quinolones and the anti-UTI drugs. I hope you like my videos. If you like my videos, please press the like button, share with your friend, and any feedback please comment in the comment section that motivates me for the coming videos. In last, thank you, keep watching.